कश्मीर फाइल्स टैक्स फ्री करो। अरे यूट्यूब पे डाल दो, फ्री फ्री हो जाएगी। टैक्स फ्री क्यों करा रहे हो? इतना ही तुमको शौक है, विवेक अग्निहोत्री को बोलो यूट्यूब पे डाल देगा सारी पिक्चर फ्री।
अरविंद जी, कश्मीर फाइल्स तो एक मूवी है, आपने उसे झूठा बताया। आपने कहा कि ये जो प्रताड़नाएं कश्मीर के हिंदुओं के ऊपर हुई है ये झूठी है। गिरजा जी के ऊपर क्या गुजरा होगा जब उनको आरी से काटा गया होगा।
नमस्कार, मैं अंकित शर्मा और HawkFeed News में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। दोस्तों, अरविंद kejriwal लगातार कश्मीर और फिल्म the Kashmir file को लेकर लगातार जहर उगल रहे हैं और जहर उगलने का आलम यह है कि देश के तमाम ऐसे लोग हैं जो कि अरविंद kejriwal की अब जमकर खिंचाई कर रहे हैं, जमकर आलोचना कर रहे हैं, क्योंकि ये वो नेता हैं जिन्होंने कभी कसम खाई थी कि वो देशभक्ति में लीन रहेंगे, देशभक्ति के लिए हमेशा कार्य करते रहेंगे, लेकिन अब इनकी छवि जो है वो बदल चुकी है। ये देश विरोधी गतिविधियों की भक्ति में लीन हो चुके हैं और इसी वजह से कश्मीर को लेकर जहर उगल रहे हैं। The Kashmir file को लेकर आपने इनका वो वीडियो जरूर देखा होगा जिसमें ये कह रहे हैं इस फिल्म को टैक्स फ्री करने की क्या जरूरत है, इसे तो यूट्यूब पर ही अपलोड कर दीजिए।
कश्मीर फाइल्स टैक्स फ्री करो। अरे यूट्यूब पे डाल दो, फ्री फ्री हो जाएगी। टैक्स फ्री क्यों करा रहे हो? इतना ही तुमको शौक है, विवेक अग्निहोत्री को बोलो यूट्यूब पे डाल देगा सारी पिक्चर फ्री।
यानी कि इतना बड़ा ये मुद्दा है, कश्मीरी पंडितों के साथ किस तरीके से अत्याचार हुआ, किस तरीके से कश्मीरी पंडितों का खुलेआम कश्मीर में कत्लेआम हुआ था 19 जनवरी 1990 को, उन सभी कश्मीरी पंडितों का दर्द भुलाकर ऐसा भद्दा बयान अरविंद kejriwal लगातार दे रहे हैं। और इस मामले को लेकर अब भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता sambit patra ने भी अरविंद kejriwal की जमकर खिंचाई की है और ये खिंचाई का वीडियो आपको जरूर देखना चाहिए, तो इस वीडियो पर नजर डालिए।
कुछ दिनों से कश्मीर फाइल्स नामक जो मूवी है पूरे हिंदुस्तान में लोगों ने इसे देखा है और हिंदुस्तान में लोग आज स्तब्ध हैं, हैरान हैं, परेशान हैं, दुखी हैं कि 32 वर्ष पूर्व जम्मू कश्मीर में किस प्रकार का अन्याय हमारे कश्मीरी हिंदुओं के साथ हुआ है। मुझे तो आश्चर्य लगता है टैक्स फ्री करने को लेकर कई राज्यों ने टैक्स फ्री किया, कुछ राज्यों ने टैक्स फ्री नहीं किया, ये राज्यों का विषय है। दिल्ली विधानसभा में टैक्स फ्री करना है या नहीं, इस विषय को लेकर जब चर्चा हो रही थी, टैक्स फ्री करना नहीं करना ये प्रेरोगेटिव दिल्ली विधानसभा और अरविंद kejriwal जी का है, किंतु जीनोसाइड के ऊपर उसका मजाक बनाना, ठहाका मार के पूरा विधानसभा हंस रहा हो और जिस प्रकार का एक चित्रण पूरे विश्व के सामने और पूरे हिंदुस्तान के सामने गया है, we all have been shamed.
हिंदुस्तान शर्मसार हुई है क्योंकि अरविंद kejriwal जी का जो रवैया था, जो बर्ताव था कश्मीर जीनोसाइड को लेकर, कश्मीरी हिंदुओं के ऊपर जो प्रताड़ना हुई थी आज से 32 साल पूर्व, ये रवैया सही नहीं था। एक इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव इस प्रकार लोगों के पीड़ा के ऊपर हंस सकता है, उसे झूठी कह सकता है, ये हमें, ये मुझे तो विश्वास भी नहीं हो रहा है कोई ऐसे कह सकता है। अरविंद जी, कश्मीर फाइल्स तो एक मूवी है, आपने उसे झूठा बताया, आपने कहा कि ये जो प्रताड़नाएँ कश्मीर के हिंदुओं के ऊपर हुई है ये झूठी है। आप उन लोगों से पूछे जिन लोगों के घरों से सदस्य गए हैं। आप गिरिजा जी से और उनके परिवार से पूछिए, गिरिजा जी के ऊपर क्या गुजरा होगा जब उनको आरी से काटा गया होगा। आप नीलकांत गंजू जी जो जस्टिस थे उनके और उनके परिवार से पूछिए, अगर समय में पीछे जा सके तो इन लोगों के जहन पे क्या गुजरा होगा। What they must have felt when the genocide was in fact underway in Jammu and Kashmir. But despite all that, the way you laughed, the way you mocked the genocide is something which will never be forgotten. उसके ऐसी बात भी नहीं है अरविंद kejriwal जी की आपने कभी किसी मूवी को टैक्स फ्री नहीं किया है। ये सांड की आँख से लेकर पीके मूवी और बैंग बैंग, इन सभी मूवी के लिए आपने खुद यहाँ बहुत बड़ा फहरिस्त चल रहा है सोशल मीडिया में, जिसके लिए आपने खुद एडवर्टाइजमेंट किया है, पोस्टर चिपकाए हैं। ये सोशल मीडिया के पोस्टर्स हैं अरविंद kejriwal के। अरविंद kejriwal जी ने न जाने कितने मूवीज के लिए पोस्टर चिपकाए हैं और आज मजाक वो कश्मीरी हिंदुओं का बना रहे हैं। और जब वो घिर गए, जब पूरे हिंदुस्तान में एक वातावरण उनके खिलाफ बना, तो तुरंत अरविंद kejriwal जी, जो अपने यू टर्न के लिए मशहूर हैं, यू टर्न लेके अच्छा बनने की कोशिश कर रहे थे, वो क्रेडिट भी ले रहे हैं और कह रहे थे कश्मीरी माइग्रेंट टीचर्स जो हैं, जो कश्मीरी हिंदू टीचर्स आए थे, उनको दिल्ली सरकार ने नौकरी दी। ये जो government teachers association migrant registered जो ऑर्गेनाइजेशन है, उनका प्रेस रिलीज मेरे हाथ में है। मुझे तो आश्चर्य हो रहा है कि एक मुख्यमंत्री इस प्रकार से झूठ कैसे बोल सकते हैं। उन्होंने कहा कि हमने कश्मीरी माइग्रेंट टीचर्स को, कश्मीरी हिंदुओं को रेगुलराइज किया, मगर जब कश्मीरी माइग्रेंट टीचर्स ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके प्रेस रिलीज जारी किया, उसमें जो टाइमलाइन दिया है वो मैं आपके सामने रखता हूं। जून 6 2010 को कश्मीरी माइग्रेंट टीचर्स वो दिल्ली हाईकोर्ट अप्रोच करते हैं कि हमें रेगुलराइज किया जाए अपने प्रोफेशन में। मई 18 2015 सिंगल बेंच हाईकोर्ट की अपनी जजमेंट डिलीवर करती है और कहती है कि कश्मीरी माइग्रेंट टीचर्स को, जो कश्मीरी हिंदू टीचर्स थे, उनको रेगुलराइज कर दिया जाए अपने सर्विस में। मगर उसी वर्ष 2015 में kejriwal जी की सरकार डबल बेंच के सामने इस पूरे जजमेंट को चैलेंज करती है कि नहीं, हम रेगुलराइज नहीं करना चाहते हैं, यह उचित नहीं होगा। और मई 21 2018 को डबल बेंच अपने वर्डिक्ट में दिल्ली सरकार के इस पूरे प्रक्रिया को, नकारने वाले प्रक्रिया को मना कर देती है और उन्हें डायरेक्ट करती है कि आप कश्मीरी माइग्रेंट टीचर्स, जो हिंदू कश्मीरी प्रताड़ित थे, जो विस्थापित थे, आप इन विस्थापित कश्मीरी टीचर्स को आप रेगुलराइज करिए, यही मेरा जजमेंट है, यही हमारा जजमेंट है। उसके बाद दिल्ली सरकार के पास कोई उपाय नहीं रहा। दिल्ली सरकार ने अश्योर किया कि हम जो केएमटी कश्मीर माइग्रेंट टीचर्स है उनको रेगुलराइज करेंगे, किंतु ऊपर से कहते रहे 26 अक्टूबर 2018 को ये सुप्रीम कोर्ट चले गए। kejriwal जी की सरकार 26 अक्टूबर 2018 को सुप्रीम कोर्ट चली गई और सुप्रीम कोर्ट में हाई कोर्ट के डबल बेंच के फैसले को चुनौती दिया कि हम कश्मीरी विस्थापित पंडितों को नौकरी नहीं देना चाहते हैं, हाई कोर्ट के इस निर्णय को निरस्त किया जाए। धन्य हो हमारा सुप्रीम कोर्ट। और आज मैं नतमस्तक होता हूँ हमारे इस जुडिशरी को, हमेशा न्याय दिया है जुडिशरी ने। और अंततोगत्वा 23 जनवरी 2019 को भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने यह कहा कि यह नहीं हो सकता है, आपको रेगुलराइज करना ही पड़ेगा। ये 21 मई 2018 को सुप्रीम कोर्ट ने कहा। 21 मई 2018 को सुप्रीम कोर्ट ने डायरेक्ट किया कि आपको जो जजमेंट था हाई कोर्ट का उसे मानना ही पड़ेगा। जब कोई ऑप्शन नहीं था, when Kejriwal ji was left with no other option on 23rd January 2019, finally Kejriwal ji की सरकार ने अंततोगत्वा कानून के डंडे के कारण और निर्देश के कारण विस्थापित कश्मीर पंडितों को उन्होंने नौकरी में स्थान दिया, रेगुलराइज किया। कितना झूठ बोल रहे हैं kejriwal जी। और kejriwal जी, ये जो दोहरा मानदंड है आपका, ये क्यों है? कश्मीरी विस्थापित हिंदुओं के लिए आप उन्हें नौकरी देना नहीं चाहते, वो तो कोर्ट ने आपको नौकरी देने के लिए बाध्य किया। कश्मीरी हिंदू पंडितों के ऊपर जो अत्याचार हुआ उस पे आप हंस रहे थे, उसको आपने झूठा बता दिया, धत्ता बता दिया। किंतु बाटला हाउस एनकाउंटर, उसको लेकर जिस प्रकार से आपने कहा था, मैं कोट करता हूँ, अरविंद kejriwal जी ने कहा था, बाटला हाउस एनकाउंटर को फेक बताया था और कहा था, the court has said that the youth killed in Batla House incident were terrorist. I had said that even if they were terrorists, it was extremely important to catch them alive, to know who their real handlers are. There needs to be an independent investigation to know if it was necessary to kill them. ये 2008 के बाटला हाउस एनकाउंटर के विषय में जब इंडियन मुजाहिदीन के ऑपरेटिव शहजाद अहमद को फांसी की सजा कोर्ट ने सुनाई, तब अरविंद kejriwal ने यह कहा था फेक एनकाउंटर।
वीडियो आपने देख लिया तो sambit patra ने जमकर अरविंद kejriwal की खिंचाई की है और खिंचाई होनी भी चाहिए, क्योंकि जिस पर बीती है उसी को पता लगता है कि आखिर उस दौरान हुआ क्या था। इन्होंने अपना बयान दिया और इनकी भद्दी राजनीति वहीं ख़त्म हो गई, लेकिन जिस पर बीती थी, कितने मासूमों की जान गई थी, वहाँ पर खुलेआम इंसानों को जलाया जा रहा था, गोली से मारा जा रहा था, सरेआम काटा जा रहा था। ये आलम पूरे कश्मीर में छाया हुआ था 19 जनवरी 1990 को। इस तरीके से प्रताड़ित कश्मीरी पंडितों को किया गया, लेकिन इस फिल्म का अरविंद kejriwal सिर्फ और सिर्फ मजाक उड़ा रहे थे। दोस्तों, इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें। फिलहाल के लिए मैं आपसे विदा लेता हूं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।